TATA Altroz का FaceLift वेरिएंट इंडिया में लॉन्च होने वाला है। अगर आप लोग tata की altroz लेने का प्लान कर रहे हैं तो भाई ये वीडियो आप लोग आखिर तक ज़रूर देखना और भाई वीडियो को आप लोग कर दो अभी से लाइक। और भाई आपकी क्या क्या एक्सपेक्टेशन है आने वाली नई tata की altroz से, वो आप बता देना कमेंट बॉक्स में। साथ ही भाई जो चैनल है सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं आने वाली नई tata की altroz के बारे में। तो भाई सबसे पहले जो है बात करेंगे गाड़ी का इंजन, जो कि भाई कंपनी जो गाड़ी का इंजन है उसे भी अपडेट करने वाली है। जो गाड़ी का इंजन है वो आपको ग्यारह सौ निन्यानबे सीसी का ही मिलेगा। मतलब कि भाई जो इंजन है वो आपको 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर की जगह आपको फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिल सकता है। और ये गाड़ी जो है भाई आपको सीएनजी के साथ भी मिलेगी और कंपनी इस गाड़ी में आपको सीएनजी के साथ आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन प्रोवाइड कराने वाली है। यहाँ तक का भाई गाड़ी की जो आरपीएम आउटपुट है कंपनी उसे भी बढ़ा देगी, करीब 250 से 500 आरपीएम इस गाड़ी में बढ़ने वाला है, जिससे कि जो गाड़ी की मैक्स पावर है वो आपको 88 एचपी की जगह आपको 95 एचपी की मिल जाएगी। और जो टॉर्क है वो आपको 115 की जगह 125 मिल जाएगा। जी हाँ भाई, इससे होगा क्या, जो भाई माइलेज है वो आपको ठीक मिलेगा, जो कि भाई माइलेज आपको लगभग बराबर ही मिलेगा। और जो स्पीड है वो आपको 175 के आसपास तक की मिल जाएगी, जो कि भाई इजीली मिलने वाला है। बाकी जो है गाड़ी आपको BS6 fuel compatible मिल जाएगी भाई, जो कि E20 fuel को भी सपोर्ट कर देगी। यहाँ तक का भाई इसका जो EV का वेरिएंट है उसमें भी अपडेट किए जाएंगे, जो कि भाई नया मॉडल आने वाला है। अब जो है बात करते हैं गाड़ी के लुक्स। तो भाई जैसा कि आपको पता है कि tata कंपनी आजकल अपनी गाड़ियों में कैसे डीआरएल प्रोवाइड कराती है, तो भाई आपको आने वाली जो नई tata की altroz है इसमें आपको कनेक्टेड डीआरएल देखने को मिल जाएंगे और भाई उसी डीआरएल में आपको इंटीग्रेटेड इंडिकेटर भी कंपनी ऑफर कर देगी। बाकी जो भाई इसके हेडलैम्प हैं वो आपको मिल जाएंगे एलईडी के, जो कि आपको मिलेंगे एलईडी प्रोजेक्टर के साथ। और इसका भाई जो फॉग लैम्प है वो भी कंपनी अपडेट कर देगी और भाई वहाँ पे भी आपको कंपनी डीआरएल ऑफर करने वाली है। जो भाई गाड़ी की टेल लाइट है वो भी आपको कनेक्टेड टेल लैम्प के साथ देखने को मिलेगी। बाकी यार भाई पीछे आपको मिल जाएगा rear defogger, rear washer wiper, rear view camera, ये सारी चीज़ें आपको कंपनी प्रोवाइड कराने वाली है। और भाई आपको जो सेंसर है पार्किंग के वो आपको चारों ही साइड देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो है भाई पीछे के साइड आपको मिल जाएगा स्पॉइलर, आगे भाई आपको मिल जाएगा बम्पर के नीचे स्पॉइलर। ओवरऑल जो है भाई कंपनी इस गाड़ी के लुक को और भी ज़्यादा स्पोर्टी बनाने वाली है। यहाँ तक का भाई इसके जो कलर्स हैं इसमें भी आपको अपडेट मिल जाएगा।
और भाई जो ग्राफिक्स हैं वो भी आपको कंपनी और भी ज़्यादा देने वाली है। इसकी भाई जो छत है वो आपको मिलेगी ब्लैक कलर की। भाई जो बॉडी कलर होंगे वो आपको अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ मिलेंगे। यहाँ तक का भाई altroz में आपको डार्क एडिशन भी देखने को मिल जाएगा अभी की तरह। और इसका भाई जो छत है वहाँ पे आपको सनरूफ वगैरह भी कंपनी प्रोवाइड करा देगी। तो भाई ये हो गए गाड़ी के लुक्स और इंजन। अब आते हैं भाई इंटीरियर। तो भाई कंपनी गाड़ी में आपको नई कुशनिंग के साथ नई सीट प्रोवाइड कराएगी, जो कि भाई जो सीट है वो आपको बॉडी कलर से मैच करती हुई मिल जाएगी। और इसकी भाई जो एमआईडी है, जो क्लस्टर है, ये सभी चीज़ें आपको नई मिलने वाली हैं। भाई साइज और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। और भाई जो इंजन है वो भी आपको स्मूथ मिलेगा। बाकी भाई जो सारी विंडो है वो आपको पावर विंडो के साथ मिलेगी। और हाँ भाई पीछे भी आपको मिल जाएगा disc brake, A B S, E B D वगैरह मिल जाएगा। बाकी यार भाई जो डायमेंशंस हैं और जो वेट है इनके बारे में कोई भी कंफर्म इन्फॉर्मेशन तो है नहीं, लेकिन हाँ भाई डेफिनेटली आपको डायमेंशन और वेट में फ़र्क देखने को मिलेगा। जो भाई टायर की प्रोफाइल है वो आपको सेम ही मिलेगी और जो भाई डिज़ाइन है एलॉय के वो आपको नए मिल जाएंगे। और जो भाई इसका प्राइस होगा वो आपको लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास तक का एक्स्ट्रा मिलेगा। यानी कि भाई ये गाड़ी आपको अब सात लाख रुपए से स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइस पे देखने को मिल जाएगी। तो भाई आप लोग चाहो तो वेट कर लो आने वाली नई tata की altroz का। तो भाई ये गाड़ी आपको मिल जाएगी लगभग नवंबर के आसपास तक का, तो वेट करना मत भूलना। और भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।